हेलो, आज हम INFLORESCENCE के बारे में पढ़ेंगे। INFLORESCENCE या पुष्पक्रम क्या है? यह अरेंजमेंट ऑफ फ्लावर्स या पुष्प अक्ष पर पुष्पों की व्यवस्था पुष्पक्रम कहलाती है या INFLORESCENCE कहते हैं इसे हम। मुख्यतः INFLORESCENCE थ्री टाइप्स का होता है, रेसिमोस, साइमोस, स्पेशल टाइप के INFLORESCENCE और कुछ लोग सॉलिटरी या एकल पुष्पक्रम को भी, अ, एकल टाइप के जो फ्लावर्स होते हैं उनको भी, अ, पुष्पक्रम में ले लेते हैं, अ, यानी कि असीमाक्षी, ससीमाक्षी और विशिष्ट प्रकार के INFLORESCENCE। फर्स्ट टाइप है रेसिमोस या असीमाक्षी प्रकार का INFLORESCENCE। असीमाक्षी प्रकार का INFLORESCENCE क्या है, अगर हम परिभाषा के रूप में देखें, डेफिनेशन देखें कि इस टाइप के INFLORESCENCE के अंदर मेन एक्सिस जो है वो फ्लावर में एंड नहीं होता, यानी कि वो कंटिन्यू ग्रो करता रहता है, लगातार वृद्धि करता रहता है और ये अपने पार्श्व में, अपने लेटरल साइड्स पे फ्लावर्स देता है एक्रोपिटल मैनर के अंदर या अग्राभिसारी क्रम के अंदर, यानी कि इस प्रकार के पुष्पक्रम में मुख्य अक्ष पर शीर्षस्थ कलिका नहीं होती है, ये निरंतर बढ़ता रहता है और पार्श्व में लेटरल साइड पे पुष्प बनते हैं, फ्लावर्स बनते हैं और ये फ्लावर्स एक्रोपिटल मैनर या अग्राभिसारी क्रम या फिर हम इसको अभिकेंद्रीय या सेंट्रीपिटल फॉर्म के अंदर भी ये, अ, फ्लावर्स का जो अरेंजमेंट होता है। अब यहाँ पर टाइप्स दिखाई हुई हैं, ये डायग्राम देखिए, raceme, spike, spikelet, catkin, uh, corymb, umbel, capitulum, ये सारी टाइप्स हैं जो कि, अ, रेसिमोस के अंदर आती हैं, सिंपल रेसिमो, रेसिमोस INFLORESCENCE के अंदर आती हैं। पहला हम लेते हैं टिपिकल रेसीम। टिपिकल रेसीम में आप देख रहे हो इस डायग्राम के अंदर, ये देखिए इस डायग्राम में एक फ्लावर इधर है, एक फ्लावर, ये मुख्य एक्सिस है, ये मुख्य एक्सिस लगातार ग्रो कर रहा है और इसके दोनों साइड्स पे ऑल्टरनेट फॉर्म में फ्लावर्स हैं जिनमें कि, अ, पेडिसल पाई जाती है, या ये हम कह सकते हैं कि ये फ्लावर सवृंत हैं या स्टॉक प्रेजेंट होती है इनके अंदर। इस तरह से देखिए, और अग्राभिसारी क्रम है, नीचे बड़े फ्लावर्स हैं और ऊपर जो है वो छोटे फ्लावर्स आते रहते हैं। इसके बाद सेकंड फॉर्म आती है स्पाइक या कणिश। स्पाइक के अंदर क्या होता है कि दोनों तरफ उसी प्रकार से एक्रोपीटल मैनर के अंदर फ्लावर्स हैं, लेकिन फ्लावर्स जो हैं वो सेसाइल हैं, इनके अंदर स्टॉक प्रेजेंट नहीं होती और ये भी एक्रोपीटल मैनर के अंदर होते हैं। स्पाइकलेट ये ब्रांच्ड फॉर्म में आ जाती है। कैटिक कैटकिन फॉर्म नेक्स्ट फॉर्म वाली जो फॉर्म आती है कैटकिन, कैटकिन या एमेंट भी बोलते हैं। इसके अंदर यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स जो हैं स्पाइक लाइक होते हैं और ये आ, मतलब एक तरह से हम ये कह सकते हैं नीचे की ओर लटके हुए होते हैं इस प्रकार से कैटकिन के अंदर, जिस प्रकार से शहतूत के अंदर होता है। स्पेडिक्स भी इसी की एक टाइप है। इस पर एक या एक से अधिक आ, जो है नेक्स्ट फॉर्म आती है इसके अंदर आ, ये स्पेडिक्स। स्पेडिक्स के अंतर्गत क्या होता है कि a simple spike with thick and fleshy axis, मतलब ये सेंटर वाला जो है ये इसका ये वाला पार्ट जो है ये इसका फ्लैशी एक्सिस है, जिसके बाहर की तरफ एक या एक से ज़्यादा बड़े बड़े ब्रेक्ट्स पाए जाते हैं। ये मेज़ के अंदर पाई जाती है। अगली फॉर्म आती है कॉरिम्ब। यहाँ देखिए ये मुख्य एक्सिस है, ये ग्रो कर रहा है और इसके दोनों तरफ जो है नीचे वाले फ्लावर्स जो हैं उनकी स्टॉक जो है बड़ी है, ऊपर वाले फ्लावर्स की स्टॉक छोटी है और जो अपीयरेंस आती है वो सारे फ्लावर्स जो हैं एक तल में आ जाते हैं और एक लेवल में आ जाते हैं। पेडिसल्स जो है नीचे वाले फ्लावर्स की बड़ी है, ऊपर वाले फ्लावर्स की पेडिसल छोटी है। इसे हम कॉरिम्ब या समशिख बोलते हैं। ये एक मॉडिफाइड फॉर्म है रेसिमोस INFLORESCENCE की। इसके बाद नेक्स्ट आता है अंबल। अंबल में क्या है, ये मुख्य एक्सिस है। मुख्य एक्सिस ये भी एक मॉडिफाइड फॉर्म है। इसमें सभी फ्लावर्स की पेडिसल्स जो है वो ऑलमोस्ट एक ही इक्वल लेंथ की होती है और ऐसा लगता है कि ये सारी की सारी एक ही जगह से अराइज हो रही है, एक सिंगल पॉइंट्स के ऊपर। और इस प्रकार से जिस तरह से अम्ब्रेला की वायर्स होती हैं, अम्ब्रेला अम्ब्रेला की जो रेज होती हैं उसके तरह ये खुल के एक तरह से अपीयरेंस जो है वो इसकी एक छाते के नुमा नज़र आती है, एक समान लंबाई से और एक साथ ही विकसित होती है। इस प्रकार से इसका नाम हमने छत्रक दिया है या अंबल दिया है। इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है धनिया। अगली फॉर्म आ जाती है कैपिटुलम या हेड या मुंडक, मुंडक भी कहते हैं इसे। यह भी एक मॉडिफाइड रसीम है। इसके अंदर क्या है, मेन एक्सिस फ्लैटेंड होता है और इस फ्लैटेंड एक्सिस को हम रिसेप्टिकल बोलते हैं। ये कनकेव भी हो सकता है, कन्वेक्स भी हो सकता है, फ्लैट भी हो सकता है, स्फेरिकल भी हो सकता है और इसके ऊपर बहुत सारे छोटे छोटे सेसाइल फ्लावर्स लगे होते हैं जिन्हें हम फ्लोरेट्स कहते हैं। ये फ्लोरेट्स जो है एक सेंट्रीपीटल मैनर के अंदर या अपकेंद्रीय क्रम में लगे होते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है सूरजमुखी या सनफ्लावर। इसके पश्चात नेक्स्ट डायग्राम में ये देखिए, ये सभी जो है अगला टाइप आ जाती है इसमें साइमोज INFLORESCENCE. साइमोज INFLORESCENCE क्या है? इस प्रकार के INFLORESCENCE के अंदर मेन एक्सिस, जिसे हम पेडंकल भी बोलते हैं, वो एक फ्लावर के अंदर टर्मिनेट हो जाता है। ये देखिए, ये मेन एक्सिस है, ये एक फ्लावर के अंदर टर्मिनेट हो गया। यहाँ पर ये फ्लावर है मेन एक्सिस का, यहाँ पे ये मेन एक्सिस का फ्लावर है, इसके अंदर ये टर्मिनेट हो गया, यानी कि इस मुख्य अक्ष पुष्प के रूप में समाप्त हो जाता है और जो प्लांट की आगे की ग्रोथ है वो लेटरल ब्रांचेस के द्वारा होती है और लेटरल ब्रांचेस के भी टॉप पे फिर से फ्लावर हो जाता है, फ्लावर आ जाता है। इस प्रकार से लेटरल ब्रांचेस के शीर्ष पे भी फ्लावर हो गया, मेन एक्सिस पे भी फ्लावर हो गया। तो इस प्रकार से जो फ्लावर्स की अरेंजमेंट है वो बेसीपीटल या सेंट्रीफ्यूगल प्रकार की होती है, तलाभिसारी या अभिकेंद्रीय रूप से होती है। इस प्रकार के INFLORESCENCE को हम साइमोस कहते हैं, यानी कि मेन एक्सिस जो है वो फ्लावर के अंदर एंड हो गया, लेटरल ब्रांचेस हुई, लेटरल ब्रांचेस के भी मेन एक्सिस पे, लेटरल ब्रांचेस पे भी फ्लावर हो गया। इस प्रकार से ये सारा सिस्टम जो है वो एक फ्लावर्स की जो अरेंजमेंट है वो बेसीपीटल टाइप की हो जाती है। इसमें आगे टाइप्स अगर हम लेते हैं तो ये एक शाखी, द्विशाखी और बहुशाखी प्रकार का हो सकता है। ये देखिए यूनिपेरस, यहाँ पे यूनिपेरस पे दो टाइप्स हैं, एक कहते हैं स्कॉर्पियोइड, एक होती है हेलिकॉइड। स्कॉर्पियोइड में ऑल्टरनेट इधर फ्लावर हुआ, ये देखिए इधर फ्लावर हुआ, इधर हुआ, इधर हुआ, इधर हुआ, और हेलिकॉइड के अंदर एक ही साइड पे फ्लावर्स होते रहते हैं। द्विशाखी में क्या है, पहले ये हुआ, फिर इसके बाद दो लिटरल ब्रांचेस हो गई, इसके बाद फिर दो लिटरल ब्रांचेस हो गई, इस तरह से ये चलता रहता है। मल्टीपेरस के अंदर क्या हुआ, ये हुआ बहुत सारी शाखाएं मेन एक्सिस पे ये फ्लावर हो गया, इसके बाद उनकी जो है बहुत सारी शाखाएं निकल आती हैं, ये मल्टी पेरस या हम बहुशाखी ससीमाक्ष कहते हैं। मुख्य अक्ष में मेन एक्सिस पे टर्मिनल फ्लावर हो गया, इसके बाद दो से अधिक लेटरल ब्रांचेस निकल आते हैं जिन पर फ्लावर्स लगे होते हैं। फॉर, फॉर एग्जांपल हम इसमें पॉलीकेजियल साइम या हम मल्टीपेरस टाइप का कह सकते हैं, इसमें हम कैलोट्रॉपिस के अंदर हम पढ़ेंगे, कैलोट्रॉपिस के अंदर आता है। इसके पश्चात थर्ड टाइप आ जाती है स्पेशल टाइप। स्पेशल टाइप के INFLORESCENCE में अकॉर्डिंग टू our syllabus हमने पढ़ना है हाइपेंथोडियम, ये देखिए हाइपेंथोडियम, और इसके बाद ये है साइथियम और वर्टिसलास्टर, ये तीन हैं हमारे सिलेबस के अंदर। हाइपेंथोडियम में क्या होता है, हाइपेंथोडियम एक स्पेशल टाइप का INFLORESCENCE है जो कि जिसमें जो थैलेमस है या मेन एक्सिस है वो कंडेंस्ड हो जाता है। कंडेंस्ड होकर एक पर्टिकुलरली कप शेप्ड या फ्लास्क शेप्ड हो जाता है। ये देखिए, ये मेन एक्सिस है और ये इसकी अंदर वाली साइड है, ये मेन एक्सिस है, ये कप शेप्ड स्ट्रक्चर हो गई इसकी, ये देखिए ये है, और फ्लास्क शेप्ड या ये खोखली संरचना है जिसके ऊपर टॉप पे एक छेद है, छिद्र है, जिसे हम ओस्टियोल बोलते हैं, ठीक है। इस ओस्टियोल के अंदर वाली साइड पे हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स पाई जाती हैं। इसकी ओपनिंग, ओस्टियोल की जो ओपनिंग है उसके ऊपर स्केल्स प्रेजेंट होते हैं और अंदर की तरफ जो पैसेज है उसमें पॉइंटेड हेयर्स होते हैं। और इन अंदर वाली साइड पे मेल और फीमेल फ्लावर्स जो हैं वो इसकी इनर वॉल के ऊपर अरेंज्ड होते हैं, ठीक है। और ये फ्लावर जो है वो इंसेक्ट पॉलिनेटेड होता है। फॉर एग्जाम्पल बरगद के पेड़ में, जैसे फाइकस बेंगलेंसिस या बनियान ट्री बोलते हैं, बनियान ट्री बोलते हैं, इस पे इनमें हाइपेंथोडियम टाइप का INFLORESCENCE पाया जाता है। सेकेंड टाइप आती है सायथियम। ये भी एक स्पेशल टाइप का साइमोज INFLORESCENCE है जो कि बहुत ही बहुत ही ज़्यादा कंडेंस्ड फॉर्म के अंदर होता है। ये वाला, ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा कंडेंस्ड फॉर्म के अंदर होता है और ऐसा लगता है कि ये सिंगल एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है, जिस एक सिंगल बाइसेक्सुअल फ्लावर की तरह दिखाई देता है। एक छोटी सी कॉनिकल रिसेप्टिकल पाई जाती है जिसके जो कि जिसके चारों तरफ ग्रीन और या ब्राइटली कलर्ड इन्वॉल्यूकर प्रेजेंट होती है। और ये इन्वॉल्यूकर जो है ये ब्रेक्ट्स के द्वारा बनती है। ब्रेक्ट्स का जो एक निचक्र जिसको हम बोलते हैं, फोर टू फाइव ब्रेक्ट्स जो है एक साथ मिलकर इन्वॉल्यूकर का काम करती हैं या इन्वॉल्यूकर बनाती हैं। और इनमें लेक्टेरिफेरस ग्लैंड्स प्रेजेंट होती हैं। टर्मिनल फ्लावर ऑफ साइन, ये इसमें क्या है, आ, मध्य का ये देखिए, ये टर्मिनल फ्लावर जो है ये फीमेल फ्लावर है which is represented by single pistil, ठीक है। और ये सिंगल पिस्टल वाला जो फीमेल फ्लावर है it is surrounded by many male flowers, these are male flowers which are represented by, जो कि which are, अरे ये जो है मेल फ्लावर्स जो हैं ये सेंट्रीफ्यूगली अरेंज्ड होते हैं और ये भी स्टेमन्स के द्वारा रिप्रेजेंट किए जाते हैं। यानी कि मेल फ्लावर जो है वो सिंगल स्टेमन के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है और फीमेल फ्लावर जो है जो कि हाईली रिड्यूस्ड फॉर्म के अंदर है और टर्मिनल पोजीशन के अंदर है वो पिस्टल के द्वारा शो होता है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल आता है यूफोबिया। तो यूफोबिया के अंदर साइथियम टाइप का INFLORESCENCE प्रेजेंट होता है।
थर्ड फॉर्म आती है verticillaster, this one, this verticillaster या कूट चक्रक हम बोलते हैं। ये भी एक स्पेशल टाइप का साइमोज INFLORESCENCE है, जो कि लेबिएटी या एपीएसी फैमिली के मेंबर्स में पाया जाता है। फॉर एग्जांपल सेल्विया। इसमें क्या है कि ये कंडेंस्ड हेड बनता है इसके अंदर, है ना। साइमोज इन्फ्लोरेस, ये जो, ये हम ये कह सकते हैं कि डाइकेजियल साइम INFLORESCENCE है जो कि नोडल रीजन पर दो अपोजिट लीव्स के एक्सल्स में बनता है। ये देखिए, ये सेंट्रल पार्ट है, इसके एक, एक ब्रांच इसकी ये हो गई, एक ब्रांच ये हो गई, तो ये डाइकेजियल टाइप हो गया, डाइकेजियल साइम, ठीक है। ये डाइकेजियल साइम की तरह हो गया। अब मतलब in the axils of two opposite leaves on the node, node के दो अपोजिट साइड की लीव्स के एक्सल के अंदर बनता है। इसमें फ्लावर्स जो हैं सेसाइल होते हैं, यानी कि उनमें स्टॉक नहीं प्रेजेंट होती। फ्लावर्स जाइगोमार्फिक होते हैं, यानी कि एक व्यास सम्मित होते हैं, और बाइलेबिएट या द्विओष्ठी होते हैं, यानी कि फ्लावर्स ऐसे होते हैं जो कि जिस तरह से दो लिप्स खुलते हैं, दो होठ खुलते हैं, उस प्रकार से, और एक तरह से ये एक गुच्छे के रूप में, एक क्लस्टर के रूप में प्रेजेंट होते हैं। और इस प्रकार से ये मोस्टली वर्टिसलास्टर टाइप का जो INFLORESCENCE है वो ले एपीएसी फैमिली का में पाया जाता है, और एग्जाम्पल, बेस्ट एग्जाम्पल हमें सेल्विया में देखने के लिए मिलता है। तो this is all about special type of INFLORESCENCE. Last हमने एक टाइप लिखी थी सॉलिटरी, यानी कि एकल, सिंगल फ्लावर या तो टर्मिनल होगा और या फिर वो एक्सिलरी फॉर्म के अंदर होगा, यानी कि या तो वो टॉप पे स्थित होगा। ये देखिए दो टाइप्स हमने यहाँ पे लिखी हैं, this one solitary, this is terminal and this is axillary. Terminal single flower top पे होगा, एक्सिलरी यानी सिंगल फ्लावर है अगर तो वो लीफ के एक्सिल के अंदर प्रेजेंट होगा। तो इस प्रकार से ये आज, आज का वीडियो जो है वो all about INFLORESCENCE. Thank you.